हेलो दोस्तों, आप सभी ने अपनी गली महलों में कुत्ते या बिल्ली की फाइट्स तो जरूर देखी होंगी पर आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कुछ ऐसे खुंखार जानवरों की फाइट्स जो लकीली कैमरे में कैद हो गई आप जिन खुंखार जानवरों की फाइट्स आप देखेंगे, वो आम तोर पर देखने को नहीं मिलती आज आप इस वीडियो में जानेगे कि कौन सा जंगली जानवर किस पर भारी पड़ता है जिहां दोस्तों, जंगल की राजा शेर से भला कौन नहीं डरता पर मगरमच से भी बैर कोई आसान नहीं होता इस वीडियो में एक शिकार हुए हाथी के लिए दोनों एक दूसरे के आमने सामने आ गए फिर क्या था, भला हाथ आया शिकार कौन जाने देता दोनों एक दूसरे से भढ़ गए, लड़ाई बराबर की थी लेकिन तभी शेर के दो ओर साथ ही आ गए और उस अकेले मगरमच पर तूट पड़े कुछ देर तक तो मगरमच तीनों शेरो के साथ लड़ता रहा और शेरो की पीट पर वार करता रहा पर भला तीन शेरों के सामने अकेला मगरमच कैसे टिकता सो उसने खिसक लेने में ही भलाई समझी और शिकार हुआ हाथी जीत के इनाम के तौर पर शेरों को मिल गया साप परसिल्स खरगोश दोस्तों साप से भला कौन नहीं डरता क्योंकि उसका एक डंक किसी का काम तमाम करने के लिए काफी होता है इस लड़ाई में भी आप सोच रहे होंगे कि भला खरगोश साप के सामने कैसे टेक सकता है पर रुकिये दोस्तों पिक्चर अभी बाकी है इस फाइट में खरगोश इतना एक्रसिव हो गया कि उसने साप को दोडा दोडा कर मारा साप बार-बार उससे छूट के भागने की कोशिश कर रहा था पर खरगोश अपनी जिद पर आड़ा था कि जैसे आज साप को मार करी छोड़ेगा और आखिर में खरगोश ही विजई हुआ जिराफ वर्सिज लॉयन अफरिका के मैदानों में ये गजब की फाइट रिकॉर्ड की गई जहां एक बार फिर जंगल के राजा शेर को शिकस्त खानी पड़ी शेर ने जैसे ही उचल कर जिराफ की गर्दन दबोशनी चाही जिराफ ने पलट कर शेर को ऐसी लातमारी के शेर ओंदे मूगिरा और फिर बार बार एक के बाद एक शेर पर कई वार किये जिससे शेर को समलने का मौका ही नहीं मिला और आखिर में फिर जंगल के राजा कहे जाने वाले शेर को हार का स्वाद चखना पड़ा दोस्तों अगर संखर्ष नहीं है तो फिर प्रगती नहीं है साप वर्सेज नेवला दोस्तों साप और नेवले की दुश्मनी बहुत पुरानी है दोनों एक दुश्रे के जानी दुश्मन है एक साप भूख से तलपता हुआ खाने की तलाश में एक नेवले के बिल में जागुसा पर साप को कहां पता था कि वो गलत घर में घुस गया है नेवले ने साप के मुँख को बुरी तरह से दवोश लिया और अपने बिल से बाहर घसीट लाया एक्चली बिल में उसके चार छोड़े बच्चे थे पर साप ने भी हार ने मानी और नेवले को पूरी तरह से जगड़ लिया पर नेवले के वार इतने जबरदस थे कि साप को हार मान कर वहां से भाग लेने में ही अपनी भलाई समझी शाक वसल ओक्टोपस दोस्तों ये एक लंबी शाक शांत समुदर में मजे से तैर रही थी कि घात लगाए बैठे एक उक्टोपस ने शाक को बुरी तरह से जगड़ लिया शाक ने भी अपनी पूरी जान लगा कर बचने का भरपूर प्यास किया लेकिन उक्टोपस की पकड़ इतनी जबरदस होती जा रही थी कि आखिर में शाक की हिम्मत जवाब दे गई और उक्टोपस ने उसे अपना खाना बना लिया एक शेर और भैसे की लडाई में आप शायद यही सोच रहे होंगे और शेरों को दोस्तों पटक पटक कर मारने लगा एक शेर को तो उसने अपने सींग से उठा कर कई फूट उपर उचाल दिया शेरों के जुंड में ऐसी अफरा तफरी मची कि शेरों ने वहाँ से खिसक लेने में ही भलाई समझी दो खूंखार जानवरों की ये रडाई वाकई बड़ी दल्चस्प है ये तेंदुए धूप में मज़े से सो रहा था कि तभी वहाँ शेर आ गया तेंदुए को जरा भी अंदाजा नहीं था कि उसके उपर जान लेवा हमला होने वाला है तेंदुए अपनी बिजली से फूर्ती के लिए जाना जाता है तेंदुए ने भी बड़ी फूर्ती से अपने आपको शेर के वार से बचाया और छट से एक पेड़ पर चड़ गया बेचारा शेर देखता रह गया Snake vs. Crocodile एक Australian लेक में एक बहुत बड़ा साप और मगरमच आपस में भिड़ गए साप ने जो ही मगरमच को जगड़ना चाहा मगरमच ने अपने तीखे दातों से साप को दबोच लिया पर साप भी कहा हार मानने वाला था आखिर सवाल उसकी जान का था साप ने भी मगरमच को अपने पूरे लपेटे में ले लिया और जगड़ को लगातार मजबूत करता गया आखिर मगरमच ने खुद को साप से चुड़ा कर पीछे हटना ही ठीक समझा Bison vs. Loin जंगल का राजा बबबर शेर अपने शिकार पर निकला था उसे नदी किनारे एक Bison और उसका छोटा सा बच्चा दिखाई दिया छोटे बच्चे को आसान शिकार समझ शेर ने उस पर हमला करना चाहा पर उस बच्चे और शेर के बीच में Bison खड़ा था शेर के कई हमलों के बाद भी Bison ने शेर को उसे अपने बच्चे तक नहीं पहुँचने दिया आखिर अपने बच्चे के लिए Bison के जजबे के आगे शेर हार गया जंगली सूर वर्सिस क्रोकुडाई दोस्तों जंगली सूरों का परिवार नदी किनारे पानी पीने आया था जहां एक मगरमच खात लगा कर शिकार के लिए बैठा था सूरों के साथ उनके छोड़े-छोड़े बच्चे भी थे जिन पर जैसे ही मगरमच छप्टा सूर भी अपनी बच्चों को बचाने के लिए मगरमच से भिड़ गए जवर्दस लड़ाई के बाद आखिर सूरों ने खुंखार मगरमच को खदेड दिया और अपने बच्चों को बचा लिया लोमडी वर्सिस बाज बाज अक्सर छोटे-छोटे पक्षी या छोटे-छोटे जानवरों का ही शिकार करता है पर इस बार बाज का मन इस लोमडी के शिकार का था बस बाज दूर से ही उड़ता हुआ आया और इस लोमडी को दबोच लिया लोमडी ने भी पूरा जोर लगा कर बाज परवार किया पर बाज के पंजो की पकड़ इतनी मजबूत होती गई कि आखिर लोमडी को बाज के आगे धराशाई होना पड़ा दोस्तों आपको इन सब में से कौन सा अच्छा लगा प्लीज मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बताईएगा और अगर इस वीडियो का पार्ट टू चाहिए तो नीचे कमेंट्स में पार्ट टू जरूर लिखें दोस्तों ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो को देखने के लिए Facts Factory को अभी सब्सक्राइब करें मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद